नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज की इस लाइव स्ट्रीम में। और आज हम चुनावों का विश्लेषण करेंगे जैसा कि हर चुनाव के बाद हम करते हैं। हमारे साथ जुड़ गए हैं भाऊ जी, भाऊ तोरसेकर साहब और ओंकार जी और अभिषेक जी।
हम्म।
और सबसे पहले आरंभ करने से पूर्व मैं भाऊ को बधाई दे देता हूँ, क्योंकि भाऊ ने जो है वो बिल्कुल एक्यूरेट प्रेडिक्शन किया था, अंडर करंट पढ़ लिया था।
नमस्कार।
हम्म।
अब हम लोग भी दूसरी तरह से विश्लेषण कर रहे थे, लेकिन अंडर करंट हमने नहीं पढ़ा था। तो सबसे पहले हम भाऊ के पास ही चलते हैं, पूछते हैं कि साहब ये अंडर करंट आपने कैसे पढ़ा?
नहीं, मैंने बोल दिया था ना आपको, मैं पांच दिन, अभी मुझे भी अंडर करंट सात तारीख तक मालूम नहीं था, आठ नौ तारीख को पता चला जब वो अभी गोपीचंद पडलकर भी जत सांगली से चुनकर आया, उसके वहां मैं गया था भाषण करने, और उससे वहां से लौटते वक्त मैं कुछ कहीं चाय के लिए रुका, वो तो एक कीर्तनकार मिल गया, उससे बात छिड़ गई, बातें करते करते उसने जो बताया तो मैं चौंक गया।
हम्म।
और जब मैं पूना पहुंचा तो मैंने इंक्वायरी कर ली, तो मुझे पता चला ये तो तीन महीने से चल रहा है, हमको भी मालूम नहीं था ना, हमको भी मालूम नहीं था। जिस ढंग से भजन कीर्तनकार पूजन का मतलब प्रवचनकार को काम में लगाया है, वो तो तीन महीने से काम कर रहे थे और इनको हमको ही पता नहीं था। अब हम तो आ, मानो इनके साइड के, तो बाकी जो इनके खिलाफ ही है उनको कैसे पता चलेगा, उनको पता तक नहीं था। मैं दो क, क, कल दो तीन दिन की बात है, मैंने दो तीन मराठी चैनल के एडिटर से मेरी बात हो गई, तो वो हैरान हो गए, इनको अभी तक मालूम नहीं। वो मुझे बोलते कि कैसे हो गए ये, हमको क्यों नहीं पता चला।
हम्म, हम्म।
मुझे मालूम, मुझे भी पता नहीं था ना। हाँ, लेकिन मैं तो घूमता नहीं, मैं तो मठी में बैठा रहता हूँ। आपको तो, आप तो घूमते हैं, आपके रिपोर्टर है, तो वो एक संपादक बोले कि आ, हमारे स्ट्रिंजर को भी पता नहीं। मैं, तब मैंने उनको बोला कि आपका न्यूज एडिटर रोज सुबह उठकर संजय राउत के घर में चला जाता है टॉयलेट करने के लिए, और आपके जो स्ट्रिंजर है वो भी अपने अपने जिले और तहसील के संजय राउत को ढूंढते घूमते हैं, आम जनता को कहाँ मिलते। मैं तो आम जनता से मिलता हूँ और उनकी बात सुनता हूँ, अगर बात नहीं करूंगा तो वो क्या बोल रहे हो सुनता हूँ ना, उससे पता चलता है अंडर करंट क्या चल रहा है, क्योंकि लोगों के दिमाग में जो चलता है। आप तो जरांगे की आरती उतार रहे थे, रोज हर चैनल पर जरांगे मराठा रिजर्वेशन उसके ही प्रवचन चल रहे थे, आपको पता नहीं था।
तो ये बात होती है ना, करंट अंडर करंट तो वहां से पता चलता है। अब ये बोलने के बाद मैं जो इस गांव में सातारा के हमेशा जाता था, पिछले सत्रह साल से जा रहा हूँ, वहां रुका था, बहुत मैंने गई ना गया नहीं था, तो उस गांव वालों से बात की तो बोले हाँ अरे बाकी आरक्षण वगैरह होता रहेगा, लेकिन मराठा रहेंगे तो पहले हिंदू रहना पड़ेगा ना। ये आम लोग अगर बोल, बोल रहे हैं तो वो अंडर करंट होता है। आप किसी भी नेता को किसी ऑर्गेनाइजेशन के प्रवक्ता से मिले हो तो वो एजेंडा बोलता है, ना कि जनता का मानस बोलता है। आम जनता से बात करो तो वो उसका जो मन है वो बोल देता है, लेकिन आप उनका प्रतिनिधि करके बोलोगे तो वो उस संगठन का एजेंडा बोल देता है। और वही इन लोगों की गफलत होती है, रोज उठकर इसके बाद इसका बीट ये है, उसका बीट वो है, यानी आम जनता का कोई बीट ही नहीं है जर्नलिज्म में। आम जनता के मन में क्या चल रहा है मालूम है? अब देखो कितनी सिंपथी मीडिया की थी, लेकिन मीडिया में इतने वोट नहीं है कि उसके दम पर उद्धव ठाकरे, शरद पवार और जीत पाएंगे। अब तो अभी भी पूरा फाइनल आंकड़ा नहीं आया, अभी अभी लड़त किसमें चालू है मालूम है? एकनाथ शिंदे और एमवीए में लड़त चल रही है, बड़ा कौन है, उसके 57 है और इनके कुछ बावन वगैरह है। तो एमवीए ज्यादा बड़ी है या अकेला एकनाथ शिंदे बड़ा है, उस पर ही लड़त चल रही है अभी, देखते हैं और चार घंटे में क्या होता है।
नहीं नहीं, अभी तो 45 ही बचे हैं। अभी, अभी तो इनके 45 ही बचे हैं। 20 उद्धव सेना के हैं, 15 कांग्रेस के हैं और 10 शरद पवार के।
हाँ बिल्कुल होता है, और वो तो पचपन सत्तावन तक पहुंच गए, और शायद अभी उनका कंपटीशन है, इनको कौन हराएगा, आ, क्या बोलते हैं, एकनाथ शिंदे हराएगा या अजीत दादा हराएगा? अजीत दादा छत्तीस अड़तीस कुछ है, क्या उसके भी नीचे आएंगे वो अभी तय होगा। देखते चार घंटे बाकी आंकड़े आने में।
41 पे है, 41 पे है, अजीत दादा 41 पे आ गया। तो अब मैं चलता हूँ सीधे अब ओंकार जी के पास। ओंकार जी, उद्धव सेना और कांग्रेस की लड़ाई में तो उद्धव सेना जीत गई, क्योंकि उद्धव सेना का जो प्रत्याशी था चीफ मिनिस्टर का आदित्य ठाकरे, वो तो जीत गया, या आदित्य ठाकरे के पिताजी थे तो उन्होंने पिताजी के जो थे प्रतिनिधि वो तो जीत गए, लेकिन उधर नाना पटोले भी हार गए और आपके बाबू बाला साहब थोर-, थोराट भी हार गए। तो भाई ये तो बहुत ही बुरा हुआ।
पृथ्वीराज चौहान भी हार गए।
जी,
पृथ्वीराज चौहान,
पृथ्वीराज चौहान भी हार गए। तो ये तो इतना बुरा हुआ, इतना बुरा हुआ। अब बीएमसी में क्या होगा?
हाँ मेयर तो इनका होगा। देखो उद्धव ठाकरे बड़े भाई होने के लिए निकले थे, लेकिन सौतेले भाई होकर बच गए।
अब अब ये है कि वो वहां तो रहे लेकिन वहां अपने कोई सगे नहीं है, वो तो सब सौतेले है। तो ये उद्धव ठाकरे महाविकास आघाड़ी में रहेंगे, मतलब सौतेला भाई बनकर रहेंगे, यहाँ तो सगे भाई थे। और दूसरी बात है कि उद्धव के 20 नहीं आए, उद्धव के 18 है, दो रश्मि ठाकरे के आए, एक बेटा है और दूसरा भांजा है,
<laughs>
तो उद्धव के 18 है घर के। और बिल्कुल वो परसों दो तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, मेरा बेटा और मेरा भांजा मेरी जिम्मेदारी, बाकी सब तुम्हारी जिम्मेदारी।
हाँ।
तो बेटा और भांजा चुनकर आ गया ना। और वो शुरू से बोले मेरा मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी, तुम्हारा परिवार तुम्हारी जिम्मेदारी।
अच्छा, एक और भी इंटरेस्टिंग बात है कि न, नांदेड़ का जो लोकसभा उपचुनाव था वो भी कांग्रेस हार गई। तो अब कांग्रेस तो निन्यानवे में भी नहीं रही, अब तो अट्ठानवे पे आ गई और भारतीय जनता पार्टी 240 से आगे बढ़ गई।
हम्म।
तो ये बताइए ओंकार जी, ये जो 31 की संख्या है, 30 की संख्या, और एक तो खैर इंडिपेंडेंट था, ये जो एमवीए ऑब्लिक इंडिया अलायंस की जो 30 की संख्या है, ये कितने दिन सुरक्षित रहेगी? क्या अब 272 पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी पहुंच सकती है?
देखिए, होने को तो राजनीति में कुछ भी हो सकता है संजय जी, और मोटा भाई जब चाहेंगे तो वो संख्या भी पूरी कर लेंगे, ऐसा तो हमें यकीन है। लेकिन जो परिणाम इस समय महाराष्ट्र का मैं देख रहा हूं और जितना मैं महाराष्ट्र की राजनीति को समझ पाया हूं, ऐसा लगता है कि महाराष्ट्र की जनता ने ठगों को ठिकाने लगाया है। और ठग मैं क्यों कह रहा हूं, देखिए 2014 में भी और 2019 में भी शरद पवार को और कांग्रेस को महाराष्ट्र के मतदाताओं ने रिजेक्ट किया था। ये कहा था कि आप विपक्ष में बैठिए, आप भरोसे के लायक नहीं हैं और हम आप पर यकीन नहीं करते हैं, जैसा शासन आपका रहा है अब आपसे हमारा भरोसा उठ गया है, तो आप विपक्ष में बैठिए। 2019 तक तो मजबूरी में ये बैठे रहे। हालांकि शरद पवार का कहना यह है कि उन्होंने तो 2014 में भी कोशिश की थी ठगी करने की, पर उनकी वो ठगी चल नहीं पाई, सिरे नहीं चढ़ पाई उस समय। लेकिन 2019 में ये ठगी करने में कामयाब हो गए।
और इन्होंने उद्धव ठाकरे को, जिनका नाम अभी भाव ले रहे थे रश्मि के जरिए, कन्विंस कर लिया और उसमें संजय राउत ने भी भूमिका निभाई और एक चुने हुए मुख्यमंत्री, एक चुने हुए गठबंधन को तोड़वा दिया इन्होंने साजिश करके। जो चौथे और तीसरे नंबर की पार्टी थी जिसको चवालीस और चौवन सीटें मिली थी, वो छप्पन सीटों वाले से मिलकर के सरकार फॉर्म कर ली। यानी इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ ही ठगी नहीं की थी संजय जी, इन्होंने महाराष्ट्र की उस जनता के जनादेश के साथ भी ठगी की थी, डिच किया था, उसकी पीठ में छुरा घोंपा था, जो लोगों ने चाहा था कि साहब भारतीय जनता पार्टी और देवेंद्र फडणवीस मिलकर के, भारतीय जनता पार्टी मिलकर के सरकार बनाएं और निरंतरता में देवेंद्र फडणवीस दूसरी बार राज्य की सत्ता संभालें। तो शरद पवार भी और ये लोग भी इस चीज को नहीं पचा पाए कि जो काम आज तक महाराष्ट्र में नहीं हुआ, यानी निरंतर पांच साल तक कोई मुख्यमंत्री नहीं रहा, वो रिकॉर्ड देवेंद्र फडणवीस ने कायम कर लिया। और अभी निरंतरता में अगर ये दूसरी बार भी चीफ मिनिस्टर बन गए तो श्रेष्ठ मुख्यमंत्री साबित होंगे और हम तो जो हैं किनारे लग जाएंगे या हम तो खत्म ही हो जाएंगे, हमारी राजनीति खत्म हो जाएगी। दूसरे 2014 से 2019 के बीच में इनके बयान उठा करके देखिए साहब, उद्धव ठाकरे के भी और संजय राउत के भी, इसके बावजूद कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट में भी शामिल थे और ये देवेंद्र फडणवीस की सरकार में भी शामिल थे, ये पानी पी पी करके कोसते थे, प्रधानमंत्री के बारे में भी अपशब्द बकते थे और अमित शाह के बारे में भी और देवेंद्र फडणवीस के बारे में भी उल्टी सीधी बातें करते थे। चलिए, आपने ठगी कर ली और आपने ढाई साल के लिए जनादेश को कैप्चर कर लिया, यानी जो जनादेश नहीं था उसको रिजेक्ट करके, अ, मतलब स्वीकार करके फैब्रिकेटेड तरीके से आपने सरकार बना ली। लेकिन उसके बाद क्या हश्र हुआ और फिर क्या हुआ? जब महाराष्ट्र की जनता का नंबर आया विधानसभा में तो उन्होंने सबक सिखा दिया और ठीक तरीके से सिखाया, तीनों को सिखा दिया। जिन्होंने जनादेश चोरी किया था 2019 में, उन तीनों पार्टियों को उनकी जगह दिखाई है। और एक और बात कहकर के अपनी बात खत्म करूंगा ताकि अभिषेक जी के पास जाया जा सके।
उद्धव ठाकरे जिस तरह की पॉलिटिक्स कर रहे थे, वो चाहे शरद पवार के सिखाने पढ़ाने पर, चाहे अपनी पत्नी के या अपने बेटे या संजय राउत की शिक्षा लेकर के या किसी और की शिक्षा लेकर के, वो रास्ता बाला साहब ठाकरे का नहीं था। इन्होंने उनके सिद्धांत भी नहीं अपनाए, उनकी जो रवायत थी, जो विरासत थी, उसको भी अपमानित किया। इन्होंने अपनी विचारधारा बदली। जय शिवाजी और जय भवानी की जगह ये अल्लाह अकबर के नारे लगाने वालों के बीच गोल टोपी लगा करके बैठ गए। औरंगजेब को इन्होंने अपना भाई बताना शुरू कर दिया। जब भी आप इस तरह का चोला बदलते हैं, विचारधारा बदलते हैं, तो आपको मतदाताओं को ये कन्विंस तो करना पड़ेगा ना कि आप ऐसा कर क्यों रहे हैं। पर उद्धव ठाकरे ने इसकी जरूरत भी महसूस नहीं की और जो एरोगेंस इनकी थी, मुझे लगता है कि टॉप लेवल पर, यानी अमित शाह और नरेंद्र मोदी के लेवल पर यह फैसला हुआ और उसमें देवेंद्र फडणवीस भी शामिल रहे होंगे कि साहब इनको तो ठिकाने लगाना पड़ेगा। और जिस तरीके से बाद में इनकी पार्टी टूटी, एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में लोग आए, उनको मुख्यमंत्री बनाया गया और ना भूलें कि वो मराठा चेहरे हैं। जो एक एंटी ब्राह्मण सेंटीमेंट महाराष्ट्र में है, उसकी भी काट जो है वो एकनाथ शिंदे को आगे करके ढूंढी गई और उसका आप परिणाम देख लीजिए क्या हो रहा है आज की तारीख में। एकनाथ शिंदे आज उद्धव ठाकरे या शरद पवार से बड़े मराठा लीडर बन गए हैं, ये उन्होंने साबित कर दिया है। यानी उद्धव ठाकरे की जो हैकड़ी थी, और अगर और सीधे सच्चे शब्दों में अपने पश्चिमी उत्तर प्रदेश की शब्दों में कहूं तो कि जो बदतमीजी इन्होंने की थी बीजेपी नेतृत्व के बारे में और उनके खिलाफ, तो सारी हैकड़ी निकाल करके रख दी। उनकी पार्टी छीनी, उनका पहले मुख्यमंत्री का पद छीना, उनका चुनाव चिन्ह छीना छीना, अब उनका वोट बैंक छीना और अब तीन में है ना तेरह में है। ये हुआ है महाराष्ट्र की राजनीति में।
चलते हैं अभिषेक जी के पास। अभिषेक जी, थोड़ी सी झारखंड की भी बात कर लें। और झारखंड में तो प्रदीप गुप्ता जी का पुनर्जन्म हो गया झारखंड से, क्योंकि अकेले प्रदीप गुप्ता ने जेएलकेएम का इम्पैक्ट असेस किया और किसी ने भी नहीं किया। और यदि आप रांची और उसके के आसपास के कोई पंद्रह क्षेत्रों में देख लें जहां बीजेपी हारी है, सब जगह जेएलकेएम ने उसकी बुरी तरह से वोट काटे। क्या बोले?
सबसे पहले तो आपको भी चरण स्पर्श और भाऊ को दो बार चरण स्पर्श। पंद्रह दिन पहले कोई विश्वास नहीं करेगा, मैंने शो किया था भाऊ के शो का, मैंने टैगलाइन भी यही दिया था, महाराष्ट्र का सबसे सटीक विश्लेषण। उसमें भाऊ जी ने एक गजब तार्किक बात कही थी कि टेंट में होता है तो रैली होती है तो टेंट वाले की जरूरत पड़ती है, चेयर वाले की जरूरत पड़ती है, माइक वाले की जरूरत पड़ती है, यहाँ सब ले गया। तो ओवैसी भी माइक ले गया। थोड़ा महाराष्ट्र पे भी मैं दो मिनट बोल के फिर झारखंड पे आता हूं। दोनों के जीत और हार में बीजेपी आ रही है, बीजेपी ही जीती भी है, लेकिन उससे इतर भी कुछ हुआ है सर। छत्रपति शिवाजी महाराज जी की विचारधारा औरंगजेब को हराई है, ये एक लाइन का मेरा वर्डिक्ट है पहले तो महाराष्ट्र के लिए। वही हुआ है, सिर्फ और सिर्फ ये हिंदुओं की जीत है, इसमें कोई बदमाशी करके सबका साथ सबका विकास, ये अजीत पवार जी का, अजीत पवार जी भी इसी विचारधारा के कारण चूंकि अलायंस में थे तो उनको वोट ट्रांसफर हुआ और जीते हैं। एक लाइन। अब झारखंड के बारे में थोड़ा सा हम बात करते हैं। एग्जिट पोल जब चल रहा था तो याद है हम, हमने महाराष्ट्र के संदर्भ में और झारखंड के संदर्भ में एक इंपॉर्टेंट बात की थी। मैं बार बार ये मेरी टिक टिक नजर थी कि क्या पैंसठ परसेंट वोटिंग होगी या महाराष्ट्र में नहीं। हम लोगों ने इस पे कई बार, मैं, विघ्नेश और संजय सर ने कई बार इस मुद्दे पे बात की कि 65 परसेंट हमारा वोटिंग नंबर है, वो नंबर होना चाहिए। उसके बाद 170 प्लस कहां जाएगा पता नहीं, वो हुआ। लेकिन झारखंड में हमने ये भी कहा था कि आजसू का 8 परसेंट वोट शेयर इंटैक्ट रहेगा या दो परसेंट, ढाई परसेंट, तीन परसेंट पर रहेगा, और जो काटेगा जयराम महतो वो कितना काटेगा? एग्जैक्टली पांच परसेंट सर वोट काटा है और सीधे सीधे सोलह सीटों पर एनडीए हवा हो गई है। अब झारखंड के लिए मैं जमता जो विधानसभा में गया हुआ था वो बीजेपी जीती है, जो जरमुंडी विधानसभा है। ये होता है सर, चूंकि हम लोगों ने भी एग्जिट पोल नहीं किया था और Pradeep Gupta ji is back. Actually Pradeep Gupta ji का महाराष्ट्र भी ठीक हुआ है, ऐसा नहीं है, उन्होंने 170 से 200 कहा था, लेकिन एरर ऑफ मार्जिन हम रखेंगे इतना। देखिए बीजेपी की जो परिस्थितियां हैं उसमें बीजेपी को अब कुछ क्लियर कॉल लेने पड़ेंगे, क्योंकि हिंदू समाज अब पूछेगा कि हमने निष्पक्ष होकर के निष्पक्ष भाव से आपने जो कहा हमने वोट किया, क्या आप हमें उसका रीपे करेंगे? ये जो इस वक्त आ, हमारे चैनल पे नौ हजार दस हजार के आसपास लोग अभी देख रहे होंगे jaipur dialogues, ये भाजपा आईटी सेल के तो नहीं है। <coughs> सॉरी, ये जो अभी लोग लाइव देख रहे हैं ये भाजपा आईटी सेल के लोग नहीं है, इनका बीजेपी से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। ये सिर्फ राष्ट्र के कारण और राष्ट्र प्रेम की भावना के कारण ट्विटर पे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर हर जगह वामपंथ को, कांग्रेस को या उस विचारधारा की, औरंगजेब की उस विचारधारा को लगातार काउंटर करते हैं। क्या इनको पैसे मिलते हैं? नहीं मिलते। तो क्या ये इतना डिजर्व नहीं कर सक, करते हैं कि इनका सेंस ऑफ सिक्योरिटी वो ठीक किया जाए? झारखंड में बांग्लादेशी मुद्दा था, लेकिन उसके अलावे आप लोकल्स को क्या देंगे? एक मैं आपके साथ ट्वीट अपना ही शेयर करना चाहता हूं, और ये तकरीबन कई दिन पहले मैंने आ, कॉल किया था, और ये वहां की महिला बाइकर है कंचन जी, और बहुत अच्छा झारखंड के अंदर काम करती है। <clears throat> तो मैंने बताया था कि जयराम महतो का मत पांच परसेंट ले डूबेगा एनडीए को, लेकिन कुछ बातें आदमी कहता है कुछ नहीं कहता है। वो इसलिए नहीं कहता क्योंकि बीच चुनाव में हम इस सिपाही, मैं तो मानता हूं कि मैं सिपाही हूं, तो बीच चुनाव में नहीं कह सकते। जयराम महतो के खतियान वाले के खतियान बचाएंगे, वहां के लोकल्स को ये देंगे, उसका काउंटर आजसू के पास भी नहीं था और बीजेपी के पास भी नहीं था। और उनका वोट जो डंट डेंट कर रहा था टाइगर जयराम महतो, उसका काट ये ढूंढ नहीं पाया। दूसरा, कल्पना सोरेन ने बहुत अच्छे से आदिवासी के जेल जाने वाले मुद्दे को महिलाओं के बीच में, जो कि वहां भी एक मैया योजना चल रही थी, जैसे हर जगह वो विक्ट्री हुई है, आप मध्य प्रदेश में देखिए लाडली योजना कह सकते हैं, महाराष्ट्र में भी एक लाडली योजना चली, यहां मैया योजना के नाम से चल रही थी। महिलाओं के बीच में ठीक ठाक पैठ बनाई और कल्पना सोरेन ने लगातार परिश्रम किया। ऐसा नहीं है कि कल्पना सोरेन रैलियां थोड़ा सा भी कम की थी या लेविश लाइफ, वहां पर उसने पूरा मेक श्योर किया। ये सभी बातें जिसको अब हम कह सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं बाद में, बहुत सारी अभी तो और बातें होंगी। लेकिन एक चीज जरूर है कि यहां पर भारतीय जनता पार्टी को यह लग रहा था हरियाणा की तरह, जैसे हरियाणा में कांग्रेस को लग रहा था कि हम जीतेंगे, वो कहीं ना कहीं इनको भी भारी पड़ा है। और संभवतः संभवतः ये जेल भेजने का हेमंत सोरेन का निर्णय और ज्यादा बैकफायर किया है। जी।
जी हाँ, ये बिल्कुल आप सहमत हैं। और जयराम महतो फैक्टर ये पढ़ नहीं पाए और मुझे लगता है कि यहाँ आरएसएस भी ज़्यादा एक्टिव नहीं थी, नहीं तो वो कुछ इनको फीडबैक इत्यादि देती। एक और भी बात आ रही है कि
योगी जी की भी रैलियां महाराष्ट्र में ज्यादा अधिक कराई गई बनिस्बत झारखंड, क्योंकि आप यहां पर ऑलरेडी हेमंत बिस्व शर्मा, दो फायर ब्रांड लीडर एक साथ नहीं रहेंगे ना, तो हेमंत बिस्व शर्मा जी तीन महीने से लगातार देख रहे थे। एक चीज और पता चली है कि लोकल्स जो लीडर्स थे उनके कम फीडबैक लिए गए और जो टिकट वितरण हुआ उसमें ऐसे लोगों को टिकट दिया गया, जैसे गोड्डा में बात हो रही है, कई लोगों का कहना है कि गोड्डा में गलत टिकट वितरण हुआ, देवघर में टिकट गलत वितरण हुआ। देवघर हारना पेनफुल है सर, देवघर हारना बहुत पेनफुल इसलिए है कि वहां द्वादश ज्योतिर्लिंग में से एक है और पूरा शहर उसी की कृपा, उन्हीं की कृपा दृष्टि में खाता है पीता है, और फिर भी वो हार गए तो थोड़ा सा तकलीफ होता है। और देवघर इनके लोकसभा क्षेत्र में आता है, जो झारखंड के गोड्डा के सांसद हैं, तो ठीक है, कोई बात नहीं, वापस आएंगे, कोई बात नहीं।
हाँ। <laughs>
देखिए क्या है, एक चीज बात है, मैं नहीं मानता कि झारखंड अभी भी इतना मुश्किल हो गया है कि हम वापस जीत नहीं सकते, वापस जीत सकते हैं, थोड़ा सा कोर्स करेक्शन करना पड़ेगा। एक चीज मैं महाराष्ट्र के संदर्भ में आज मैं कहना चाहता हूं सर, एक जगजीत सिंह जी का शेर है, शबे फुरकत का जागा हूं फरिश्तों अब तो सोने दो, कभी फुर्सत में कर लेना हिसाब आहिस्ता आहिस्ता।
हम्म।
ऐसा दोस्त जो संजय राउत है, जो देवेंद्र इनका बहुत अच्छा दोस्त है, सॉरी उद्धव ठाकरे जी का, ऐसा दोस्त मेरे हर एक दुश्मन को मिले। इस अकेले आदमी ने देवेंद्र, इस अकेले आदमी ने उद्धव ठाकरे जी का कैरियर के ऊपर पूरा प्रश्नवाचक चिन्ह लगा और बड़ी बेशर्मी के साथ, जब देखिए इस तरह का मैंडेट है तो चुपचाप एक्सेप्ट कर लीजिए। जैसे हेमंत विश्व शर्मा जी ने झारखंड के संदर्भ में किया, बोला जनता का मैंडेट है, पांच साल के लिए दिया, हम एक्सेप्ट करते हैं, कोई बात नहीं। जब जो लड़ाई थी राजनीतिक लड़ाई, वो चुनाव तक थी, चुनाव खत्म, ये खत्म। लेकिन ये इतने बेशर्म है कि पूरे इतने बुरी तरह से हिंदुओं के द्वारा थप्पड़ खाने के बाद कह रहे हैं कि ये मैंडेट हम मान ही नहीं सकते। तो अच्छा है कुछ दिन और सोइए, कम से कम 2029-30 तक सोइए, ताकि हमको भी वापस लोकसभा में वो नंबर पाने का चांस मिले। बाकी सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, प्रसन्नता है, बड़ा जीत जीते हैं। झारखंड में थोड़ा हार है लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है
जी। तो अब वापस चलते हैं बाबू के पास। बाबू, एक बात है जो और सामने आ रही है महाराष्ट्र के विषय में विशेषकर, वो ये कही जा रही है कि साहब कि जिस दिन से राहुल गांधी ने अयोध्या को लेके मजाक बनाना आरंभ किया था, उस दिन से मामला गड़बड़ होना शुरू हो गया था। और इसको आप महाराष्ट्र में तो देख ही रहे हैं, इसको आप उत्तर प्रदेश में भी देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश के 9 उपचुनावों में से 7 योगी बाबा जीत गए। और न केवल वहाँ, आप इसकी जो प्रतिध्वनि है और हिंदी भाषी क्षेत्रों में देख सकते हैं। हमारे राजस्थान में जहाँ भजन लाल जी का कई बार जो है लोग उपहास भी करते हैं, वहाँ भी 7 में से 5 सीटें जीत गई भारतीय जनता पार्टी।
हम्म।
तो ये जो फैक्टर है, एक तो जो यहाँ पे कार्य हुआ उसकी तो बात हो ही गई, ये अयोध्या वाला फैक्टर कितना आप सोचते हैं कि ये उपयुक्त माना जा सकता है?
नहीं, ये सब मैं मैं पहले से बोल रहा हूँ कि जो चार जून को हुआ उससे बहुत बड़ी पश्चात बुद्धि है लोगों में। यानी मोदी जी के सीटें कम हो गई, इसका बीजेपी लीडरशिप से ज्यादा हिंदुओं में पछतावा था। मैं लगातार छह महीने से बोल रहा हूं, ये पछतावे की बात है कि गलती हमने की है, मोदी जी ने जो मेहनत करनी थी की है, लेकिन हम घर में बैठ गए, हमने उनको जब जब जरूरत थी तो हम नहीं पहुंचे। ये जो दिमाग में लोगों के चार जून के बाद बैठ गए, इसके रिपरकेशन बार बार होने वाले, बार बार। अभी तो आप देख, आप दिल्ली में देखो, दिल्ली में चमत्कार होगा, क्योंकि लोगों के दिमाग में, मैंने एक आ, मेरा, मेरा ख्याल है आशुतोष अभिषेक हो या ओमकार के प्रोग्राम में बोला था कि बच्चे को कुछ शरारत करता है तो इधर उधर होता है तो माँ या बाप पीट देते, लेकिन अगर गलत जगह लग गया और अस्पताल लेना पड़, जाना पड़ा तो बच्चे से ज्यादा माँ बाप रोते हैं। तो यहाँ का मतदाता जो है वो वैसे देखो तो मोदी के माए बाप है। मोदी को बनाया किसने? भारत के हिंदुओं ने पहली बार वोट बन, वोट बैंक बनकर मुस्लिम वोट बैंक से टक्कर लेकर एक सिंगल पार्टी मेजोरिटी मोदी को दी थी। तो ये तो मोदी है, हिंदुओं का बच्चा है। तो उसको अगर 303 से 240 पर आ गया तो उसका दुख और पछतावा ज्यादा से ज्यादा हिंदुओं को था। और इसकी आप बार बार ये आप देखते रहो, बार बार देखोगे। और इसका वो जो अयोध्या हो या और कहीं हो, आपको वो दिखाई देगा कि हमको कोर्स करेक्शन करना है। किसको? हिंदुओं को। ये जो आज महाराष्ट्र में जीत हुई, ये बीजेपी की जीत नहीं है, हिंदुओं की पार्टी की जीत है। ये क्लियर सिग्नल लोग देना चाहते हैं कि देखो तुमने बीजेपी को नहीं हराया था, तुम निकले थे हिंदुओं को पराभूत करने निकले थे, तुम हिंदुत्व को हराना चाहते थे, तो बीजेपी हार गई, लेकिन प्रैक्टिकल कौन हारा? देखो, मुझे एक 2014 की 10 साल पुरानी बात याद आती है, जिस दिन मोदी का मेरा ख्याल है 26 जून को शपथ विधि था, ओथ टेकिंग सेरेमनी था, उस दिन हिंदू में शिव विश्वनाथन जो बड़े प्रोफेसर है के, हाँ 26 मई को, तो उनका एक आर्टिकल द हिंदू में पब्लिश हुआ था।
छब्बीस छब्बीस मई को, छब्बीस मई को था भाऊ, छब्बीस मई को था।
उसका हेडिंग क्या था मालूम है? How Modi defeated liberal like me. अरे ये तो चुनाव में था ही नहीं, तो मोदी इसको कैसे हराएंगे?
लेकिन वो अपनी हार मानता था, कांग्रेस की नहीं, लेफ्ट की नहीं, हार किसकी थी? Liberal like me, how Modi defeated liberal like me. ये जो मानसिकता होती है ना, वो हिंदुओं में है। हारा मोदी नहीं है, वो तो चला लेगा, वो तीसरी बार बन गया प्राइम मिनिस्टर। हम हारे तो हमको संभालना पड़ेगा। और ये बिल्कुल चल रहा था, दिमाग में चल रहा था। फिर आरएसएस ने उनकी जो अलग अलग आयाम है उन्होंने पूछ दिया है, तो ये चलता रहेगा, ये रुकेगा नहीं। और हमको अगर सबसे बड़ी आभार प्रदर्शन करना है तो जैसे नोमानी वगैरह लोग हैं, उनका तो आभार प्रदर्शन करना पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने जितना हिंदुओं को जगाया है।
हम्म। <laughs> हाँ।
देखो ये हम हमारे कारण कांग्रेस जीत गई, हमारे कारण इंडिया अलायंस जीत गई, तो ये लोग सत्रह मांगे हैं। हमारा कोई टेररिज्म के लिए पकड़ा गया उसको भी छोड़ना पड़ेगा। क्या वो मुस्लिम अगर है तो उसको ठेका देना पड़ेगा। क्या क्या सत्रह मांगे रखे थे। तो ये जले पर नमक छिड़कना था। तो ये काम तो आरएसएस नहीं कर सकती ना, ये तो मौलाना जमेत जमात इस्लामी वगैरह को करना पड़ेगा, लेकिन उन्होंने किया। देखो क्रिमिनोलॉजी में एक बात होती है, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन जो चलता है उसके चार आधार होते हैं। There must be a criminal, there must be a victim, there must be a motive, and the fourth important point is that cooperation of the victim. Victim को कोऑपरेट करना पड़ता है क्रिमिनल से। तो कभी-कभी जिसको आजकल की पॉलिटिकल लैंग्वेज में बी टीम बोलते, तो नोमानी महाराष्ट्र में बीजेपी के लिए बी टीम बन गए, तो इसलिए तो उद्धव ठाकरे निकले ना, जय नोमानी, जय भवानी, जय शिवानी की जगह, शिवाजी की जगह उन्होंने जय नोमानी बोलना शुरू कर दिया, क्योंकि उनसे अब देखिए पिछली बार शिवसेना के छप्पन एमएलए थे, आज अकेले एकनाथ ने सत्तावन एमएलए लाए। उद्धव के पास बचा क्या है? उद्धव ने कांग्रेस से थोड़े तोड़े हैं, पवार से थोड़े तोड़े, अपने बीस बना लिए। तो ये जो बेसिक, हाँ।
नहीं, आप देखो भाऊ, आप जरा इनका आप वो वोट शेयर भी देखो, वो वोट शेयर में उद्धव जो है वो दस पर साढ़े दस परसेंट पे रह गए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और ये आपके ये तेरह परसेंट पे पहुंच गए एकनाथ शिंदे।
नहीं, नहीं, तो लोकसभा में भी एकनाथ के लोकसभा में भी साढ़े तेरह परसेंट थे, शेयर में चेंज नहीं हुआ है, वोट शेयर में। हाँ, उद्धव के पास जो मुस्लिम वोट था वो खिसक गया, दलित वोट था वो खिसक गया, और वो होने वाला था, मैं रिपीटेडली बोल रहा हूं। इसलिए तो मैंने पहले बार देवेंद्र की बात को छेद दिया था कि आप फेक नैरेटिव से हारे नहीं हो, बीजेपी हारी, यही तो फेक नैरेटिव है। तो मेरा मुद्दा जो है वो साबित हो गया कि बीजेपी हारी, यही तो फेक नैरेटिव था। और अगर आप वो फेक नैरेटिव मान लेते हो तो आपकी लड़ने की हिम्मत ही कम हो जाती है। तो वहां से वो निकल कर आए और लड़ने में खड़ा हो गए, बस जीत गए। इन्होंने ज्यादा कुछ नहीं किया है, बस डटकर खड़े हो गए। मुझे एक बात याद है, मैं बार बार वो रेफरेंस देता हूं कि बारह रन चाहिए थे कुछ चेन्नई में मैच थी और छह या सात ओवर थे और तीन विकेट बाकी थे, उसके पैर में क्रैम्प आ गए थे सचिन तेंदुलकर के और वो आउट हो गया, क्या करेगा बेटा। लेकिन बारह रन तो चाहिए थे, लेकिन ये चौके छक्के मारने में कुछ छह सात रन में ही वो बच, बचे कुछ तीस विकेट गए। तो हमारे बाजू में एक शराबी था, वो इतना गुस्से में था, वो आकर बोला इनको बैट उठाने को किसने बोला था? अरे छह ओवर खड़े रहो, वाइड और नो बॉल में भी बारह रन निकल कर आते। तो कहने का मतलब ये है कि उद्धव के जो आए हैं वो उनके है ही नहीं, है ही नहीं, वो कांग्रेस और एनसीपी के। और देखिए इसकी आइडिया पवार को थी, पवार साहब सिग्नल देते हैं, पवार साहब सिग्नल देते हैं। देखिए एक महीना पहले, शायद तीन हफ्ते पहले पवार साहब ने एक सिग्नल दिया था, बस इसके आगे अभी दो, दो साल बचे हैं, तीन साल बचे, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, क्योंकि उनको पता था कि फिर से राज्यसभा जाना है तो कम से कम चौबीस एमएलए लगते हैं, उतने तो मेरे आने वाले नहीं है, वो इनको पता था। दस या बारह तो आ गए, अब चौबीस के लिए और चौदह कहां से लाएंगे, तो इनको पता था। मैंने एक वीडियो भी बना दिया कि पवार साहब ने अपनी औकात बता दी, क्योंकि अब चौबीस अगर एमएलए नहीं रहेंगे तो राज्यसभा पहुंचेंगे कैसे। तो कहने का मतलब यह है कि हिंदू जग गया, और इसलिए मैं बोलूंगा कि आप सब लोग एक बात रिपीट करते रहे, ये बीजेपी की जीत नहीं है, ये हम हिंदुओं की जीत है। हमने हिंदुओं को जिताया है और मुस्लिमों को चेताया है सावध रहो, लिबरल्स को चेताया है सावध रहो। अब हम खड़े हो गए, ठीक है, हम कई बार सो जाते हैं, लेकिन खड़े हो गए तो डटकर खड़े होते, और ना कोई हटा सकता है हमको, ना मिटा सकता है। ये सबसे बड़ा सिग्नल दिया है महाराष्ट्र में, सबसे बड़ा दिया है। और अजीत दादा भी उसमें बच गए, उनको फायदा मिल गया उसका।
हाँ, एक डर है, अभी भी एक डर है मुझे, उस पर मैं कल मराठी में वीडियो बनाऊंगा। अभी भी शरद पवार सरकार बना सकते हैं, उनके पास बारह एमएलए है।
<laughs>
मैं हंसो मत यार, अभी भी उनके पास बारह एमएलए है।
दस ही तो है,
वो बोल सकते, बीजेपी को बोल सकते आपके पास 133 है, मेरे पास 12 है, दोनों मिलाकर मेजोरिटी बन सकते हैं 145।
बारह का है, दस ही तो है। हम्म।
आपको अजीत की और इसकी जरूरत नहीं, मैं बिन शर्त सपोर्ट देता हूं, बिना शर्त सपोर्ट देता हूं। आप ही मंत्री बनो, आप ही मुख्यमंत्री बनो।
हो सकता है कल दे भी दे।
अरे शरद पवार, लेकिन वोटर भी कितना चालाक है देखो, कालाकंडी करने वाले को खत्म कर दिया। शरद पवार कोई भी चालाकी करने जैसा आंकड़ा शरद पवार को नहीं दिया। और वही बात समझने जैसी, एक एक करके देखो। अब अब जो जो चुनाव होगा उसमें हिंदू जिस ढंग से बीजेपी क्या करे वो उनकी बात है, हमारी बात नहीं। हम हिंदुत्व वाले, और मैं मानता हूं कि हिंदू जिस ढंग से जाग गया है वो हर जगह जो ऐसा कुछ करने वाला है ना उसको खत्म कर दे जाए।
अच्छा, एक बाबू एक बात और है इसमें कि अभी अभी दस मिनट पहले उद्धव ठाकरे का स्टेटमेंट आया और उद्धव ठाकरे ने ये कहा है कि मेरी समझ में नहीं आता है, ऐसा कोई भी काम जो है वो महायुति ने नहीं किया है कि जिसके लिए जनता उनको वोट दे। ये कैसे हो गया?
हाँ, वो मैंने भी अनाकलनीय है उनका शब्द जो है ये अनपेक्षित और अनाकलनीय है।
हम्म।
अब काम क्या होता है इसका इनको पता नहीं है। अरे आपको हराना यही तो काम था ना, इनको हराना यही तो काम। एकनाथ ने क्या किया है? एकनाथ ने इनको मुख्यमंत्री पद से हटा दिया है, ये सबसे बड़ा काम किया उसने। ये लाडली बहना वगैरह ठीक है, वो क्या बोलते हैं बोनस होता है। इनको हटाना बेसिक काम था, वो कर दिया। उसकी रिसिप्ट दी दिए वोटर ने कि तुमने बढ़िया काम कर दिया, इसको हटाओ, इसको घर में बैठने दो, ऑनलाइन करने दो, आ, क्या बोलते हैं फेसबुक लाइव करने दो। तो यही तो सबसे बड़ा काम किया है। अब इनको पता नहीं चल रहा है, क्योंकि एक होता है जो वायरस होता है या फीवर होता है, वो फीवर को कहां पता होता है कि वही फीवर है। तो डॉक्टर के पास जाकर हम टैबलेट लेकर आते, सुई लेते, इंजेक्शन लेते हैं, तो फीवर को कहां पता होता है? बोले डॉक्टर ने क्या काम करे, मैं अपने आप कम हो गया हूं, ऐसा फीवर भी बोलेगा ना। तो इनको काम क्या होता है वही पता नहीं, क्योंकि इसने कभी काम किया भी नहीं है। काम तो एकनाथ करता था ना, काम तो शिवसैनिक करते थे, ये कभी भी शिवसैनिक नहीं थे।
ये आसमान से टपके और पक्ष प्रमुख हो गए। तो काम क्या होता है इसका ही पता नहीं, तो लोग वोट क्यों देते हैं इसका भी इनको पता नहीं है और वोट मांगने घूम रहे।
हम्म। ओंकार जी के पास चलेंगे थोड़ा सा। ओंकार जी, ये आप ये महाराष्ट्र के परिणाम देखें तो इसमें आप पाएंगे कि सभी क्षेत्रों में एक तरह से स्वीप है। मुंबई जैसे क्षेत्र में भी भारतीय जनता पार्टी 19 सीटें लड़के 16 सीटें जीती है, कुल सीटें इनकी 25 आई हैं और जो आपकी <clears throat> वो 10 सीटों पर रह गए हैं आपके अघाड़ी वाले, एमवीए वाले। इसी तरह से नॉर्थ महाराष्ट्र में जो 35 सीटें हैं, उस 35 सीटों में से 28 सीटें, विदर्भ की 62 सीटों में से 45 सीटें, मराठवाड़ा की 46 सीटों में से 37 सीटें और पश्चिमी महाराष्ट्र की 70 सीटों में से मेरे ख्याल से 55 सीटें या बावन, बावन से 55 सीटें, बावन या 55 एग्जैक्टली ध्यान नहीं आ रहा है। और ठाणे कोंकण की 39 सीटों में से 35 सीटें महायुति ने जीती हैं। और इन्हीं इसमें से आप ये देखें कि ये जो क्षेत्र हैं विदर्भ के, महाराष्ट्र, मराठवाड़ा के, पश्चिमी पश्चिमी महाराष्ट्र के, यहाँ से लोकसभा में बुरी तरह से हारे थे। अभी मैं एक आंकड़ा देख रहा था कि जो 151 सीटें जीती थीं, 151 सीटें सेगमेंट जो जीते थे लोकसभा में एमवीए ने, उसमें से 105 सीटें महायुति ने छीन ली है। क्या कहेंगे?
देखिए, जब जनता फैसला करती है ना किसी को रिजेक्ट करने का और किसी को समर्थन देने का, तो ऐसा ही होता है। फिर ना मराठवाड़ा रहता है, ना उत्तर पश्चिम महाराष्ट्र रहता है, ना विदर्भ रहता है, ना कोंकण रहता है, ना मुंबई रहता है, ना ठाणे रहता है। एक तरफा ही जब फैसला कर लिया कि इनको सबक सिखाना है। और एक बात जो हमें समझनी पड़ेगी, लोकसभा चुनाव में केवल महाराष्ट्र नहीं, आप राजस्थान देखिए, आप हरियाणा देखिए, आप उत्तर प्रदेश देखिए, आप पश्चिम बंगाल देखिए, सभी जगहों पर नुकसान उठाना पड़ा था भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी को। अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग कारण कुछ हो सकते हैं, लेकिन मोटे तौर पर कोई एक कारण तो होगा जिसकी वजह से ये हुआ। तो वो कारण तो सबकी समझ में आ रहा है और सबसे पहले शायद योगी आदित्यनाथ ने पकड़ लिया उसको।
हिंदू जिस तरीके से बांटे गए, भय दिखा करके संविधान का आरक्षण छीन लिया जाएगा और ये सब चीजें चल गई और लोग भ्रमित हो गए। और महाराष्ट्र में पर्टिकुलरली एक कारण मैं और जो जानता हूं, समझ पा रहा हूं, शायद भाऊ उसको सही तरीके से बताएंगे। अजित पवार को भारतीय जनता पार्टी के साथ लेने की वजह से भी जो नाराजगी थी लोगों में, शायद वो लोकसभा चुनाव में निकल गई। अब वो नाराजगी बार बार तो निकलेगी नहीं, एक बार निकाल तो दी। मुझे याद है एक बार 1998 की बात है, अटल जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही थी और बागपत से चौधरी अजीत सिंह चुनाव हार गए। जिस दिन वो रिजल्ट आया उस दिन बागपत लोकसभा क्षेत्र के बहुत सारे इलाकों में, बहुत सारे गांव में शाम को चूल्हा नहीं जला था, लोगों ने रोटी नहीं बनाई थी। वो अजीत सिंह को हल्का सा झटका तो देना चाहते थे पर हराना नहीं चाहते थे। तो ये जो महाराष्ट्र में हुआ था लोकसभा चुनाव में, मुझे लगता है कि लोग अपनी नाराजगी तो प्रकट करना चाहते थे, पर उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि हम छोटे-छोटे छोटे-छोटे प्रयासों में जो हम सबक सिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ये बड़ा आकार ले लेगा और 48 में से 31 मोदी विरोधियों के पास सीटें चली जाएंगी और इनके पास केवल 17 रह जाएंगी। तो संजय जी, बहुत सारे कारण होते हैं, वो कारण मिलकर के, और फिर जिस तरीके से हरियाणा में भी हमने देखा है, उन चीज़ों को रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है बार-बार। जो कुछ बांग्लादेश में हो रहा था, जो कुछ संजौली में हो रहा था, सूरत के सैयदपुरा में हो रहा था, जगह-जगह जो हिंदुओं का एक गुस्सा दिखाई दे रहा था, वो आक्रोश दिखाई दे रहा था, उसके पीछे स्थानीय कारण भी थे, लेकिन केवल स्थानीय कारण नहीं थे। बहुत सारी चीजें लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद उनके दिमाग में थी। इसलिए जो जिसका आप चर्चा कर रहे हैं कि जिन क्षेत्रों में लोकसभा चुनाव के दौरान बढ़त मिली थी एमवीए को, वहां से भी 105 सीटें वापस छीन ली, 105 क्षेत्र वापस छीन लिए। तो इसकी बड़ी वजह यही है कि महाराष्ट्र के लोगों ने एक्चुअल में फैसला कर लिया था, हरियाणा की तरह। शुरुआत हरियाणा से हुई है और वो कारवां अब लोकसभा या महाराष्ट्र में आगे बढ़ा है। अब ये जो अभी भाऊ संकेत दे रहे थे, मुझे लगता है कि जनवरी फरवरी में दिल्ली में अरविंद केजरीवाल का हाल उद्धव ठाकरे से भी बुरा होने वाला है।
मैं जरा एक थोड़ी बात कर दूं जो अजीत दादा के बारे में आपने बोला, तो अजीत दादा का सिंबल समझ लीजिए, घड़ी सिंबल है उनका। और ये बात मैंने लोकसभा में, पूना में एक जगह मेरा लेक्चर था, तो बहुत सारे लोगों ने पूछे थे अजीत दादा को साथ लेने की क्या जरूरत है, तो मैंने मजाक मजाक में एक बात बोल दी थी कि अजीत दादा के पार्टी का जो सिंबल है उसकी एक एडवर्टाइज टीवी पर बार बार आती है, घड़ी डिटर्जेंट पहले इस्तेमाल करे फिर विश्वास करे। तो लोकसभा में अजीत दादा को साथ लिया था, उसका इस्तेमाल हुआ था और विधानसभा में उस पर लोगों ने विश्वास किया, यही फर्क है।
जी जी।
अभिषेक जी, थोड़ा सा बाई इलेक्शंस की बात और कर लेते हैं आपसे।
जी, पहले एक ऐड कर लूं, नहीं तो मैं भूल जाऊंगा महाराष्ट्र के संदर्भ में।
बिहार में
हम लोग सब बात किए वो जरूरी है सर।
हाँ। बताइए।
उद्धव ठाकरे जी ने अभी कुछ दिन कुछ देर पहले कहा है कि ऐसा क्या काम किया महायुति ने। एक्चुअली कोई जरूरी नहीं है कि सिर्फ वह महायुति का ही काम इंपॉर्टेंट हो। रिकॉल करें जिस प्रकार से पालघर के संतों की हत्या हुई, और वो जरा फोटो यू रिकॉल करें जब वो हंसी संतों की जो मृत्यु के पहले वाली थी वो किस पर थी, वो किस पर हंसे थे, और उसका प्रभाव है। ये कोई ना कहे कि हिंदू वो हंसी को भूल गए हैं। आपने कंगना रनौत का जब ऑफिस उजाड़ा था तो सामना में क्या लिखा, उखाड़ दिया। तो कर्मों का भी तो फल मिलना है, तो ये जरूरी है कि किसी और के कर्म,
<laughs> आज सवेरे संजय राउत ने क्या कहा था? <laughs>
तो वही बात है ना, तो आपके भी कर्म आपको देखने चाहिए ना। दिशा सालियान से लेकर के संजय रा, अ, अ, वो जो राज सु, सुशांत सिंह राजपूत, ये सारे कुकर्म भी तो हैं। केतकी को जिस प्रकार से जेल भेजा गया, आपके भी शासन का।
क्यों अर्नब अर्नब गोस्वामी?
अर्नब गोस्वामी, प्रदीप भंडारी जी को पीटा गया था, प्रदीप भंडारी जी को पीटा गया था, वो वायुसेना के अफसर को पीटा गया था, एयरफोर्स के अफसर को पीटा गया था।
हम्म।
तो अपने भी कुकर्म थोड़ा याद कर लेते तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता कि महाराष्ट्र की जनता ने इस प्रकार का जनादेश क्यों दिया। मैं थोड़ा अग्रेसिव हो जाता हूं।
नहीं यार, ए, एक एक थोड़ा मैं हस्तक्षेप करूंगा कि आप उद्धव ठाकरे को जरा समझ लो, वो पॉलिटिशियन नहीं है, उसको चुनाव के हार से कोई मतलब नहीं है।
जी जी।
उनका दुखड़ा यही है कि अरे इतना तगड़ा मेजोरिटी आ गया, ये सब मंत्री पद लेंगे, सब खाते लेंगे, यानी ये सब पैसा खाएंगे, मुझे तो कुछ मिलने वाला नहीं। ये दुखड़ा है उनको, पॉलिटिक्स से मतलब ही नहीं है, कहीं ना कहीं से पैसा लाना है। अब दुख ये होता होगा कि अगर मैं युति में रहता तो पिछली बार कम से कम पंद्रह मिनिस्टर होते, कंटिन्यू होते पांच साल, आज के बाद अगर इकट्ठा रहता तो साठ सत्तर दो मिनिस्टर बढ़ जाते तो और ज्यादा पैसा खाता। लेकिन सोने का अंडा देने वाली मुर्गी काटने गए और मुर्गी भी मर गई और अंडा भी नहीं मिल रहा है, तो वो दुखड़ा है, वो पॉलिटिशियन का दुखड़ा नहीं है कि भैया चुनाव हार गया। तो इसलिए उद्धव को जरा समझ लो और बाद में उस पर विश्लेषण करो।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल दादा, आप सही बोल रहे हैं, लेकिन वही बात है कि अब ठीक है, अब तो निकल गई, लेकिन अभी तो दुख बाकी है। बीएमसी का दुख नहीं झेला जाएगा, असली दुख तो वहां है।
हम्म, बिल्कुल।
हाँ नहीं तो भाई मैं आपसे इससे पहले बहुत सारे प्रश्न थे, हमने उसको फिल्टर कर दिया है, लेकिन फिर भी बहुत सारे प्रश्न हैं। तो पहले बाई इलेक्शन में ये बात कर लें। आपके बिहार में भी बाई इलेक्शन हुए हैं, सुना
चार जीरो।
है, तो ये क्या हो रहा है? तो अब नीतीश कुमार जी और बीजेपी वाले वहां कह रहे हैं कि साहब की क्या बाबा कहते हैं नौ में से सात, ये देखो हमने तो चार जीरो कर दिया। और उधर जो है वो हमारे भजन लाल जी कह रहे हैं कि देखो हमने सात में से पांच कर दिया। तो भाई तो बड़ा मामला गड़बड़ हो रहा है। और उधर कर्नाटका में तीनों हार गए बीजेपी वाले।
ऐसे बेशर्म लोग हैं वो लालू जिसको सजा हो रखी है, जो जेल में था, जो जमानत पर बाहर है, वो कह रहा है कि अडानी को अंदर क्यों नहीं डाल रहे हैं, जेल में क्यों नहीं डाल रहे हैं। तो जनता ये सब देखती है कि आपके जो ढकोसले हैं, जो पाखंड हैं, जिस तरह की राजनीति आप कर रहे हो, ये सब नोट करती है। जी अभिषेक जी।
देखिए सर, बिहार ने तो लोकसभा में भी बढ़िया रिजल्ट दिया था, अगर टेक्निकली देखें तो जिस प्रकार के खराब टिकट वितरण हुए उसके बाद भी, वरना पैंतीस का नंबर जाता। अब बात यह है कि जब भी चिराग पासवान ने झारखंड में देखिए टफ सीट मिला था चिराग पासवान को, इजी सीट नहीं था, हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट एक बार फिर से वो सीट जीत ली उसने। देखिए परिश्रम आवश्यक है और इसका कोई बिटवीन द लाइन नहीं पड़ रहा। आप ही के चैनल पर मैंने कहा था कि जन सुराज को आउटराइट जाकर के लोग रिजेक्ट ना करें। दो महत्वपूर्ण सीटें जो हारी है राजद, उसमें से एक बेलागंज, सुरेंद्र यादव बेलागंज से लगातार जीतते आ रहे हैं और कई ये दशकों के बाद टूटा है ये वहां का बेलागंज का, वरना राजद की वो स्थायी सीट थी जहां मुझे लग रहा है पच्चीस तीस साल से थी, वो टूट गया। क्यों? क्योंकि जो मुस्लिम कैंडिडेट खड़ा था जनसुराज से उसने सत्रह हजार वोट, पहला चुनाव लड़ रही है और डायरेक्ट बाई इलेक्शन लड़ रही है। इमामगंज में सैंतीस हजार वोट मिला सर, थर्टी सेवन थाउजेंड। लोग देख सकते हैं कि भाई जनसुराज तो हार गया। टेक्निकली जब हम एनालिसिस करेंगे तो यही करेंगे कि हाँ भाई जनसुराज हार गया। कुछ लोग ये भी कहेंगे अरे रे रे देखो बड़े आए थे तुर्रम खान, कहीं नहीं रह गए, कहीं नहीं रह गए। क्या ये सत्य है?
तो भाई मैं तो ये कह रहा हूँ कि ये जो रिजल्ट आया है उससे तो ऐसा लग रहा है कि जन सुराज जो है वो इंडी के वोट काट रहा है।
इन एरियाज में एरिया बदलेंगे सर। देखिए यही तो बात है, जहां पर राजद के वोट कटने चाहिए वो जनसुराज काटेगा, लेकिन जहां पर बीजेपी के वोट कटने चाहिए वहां भी डेंट करेगा, लेकिन कितना करेगा ये देखना है। देखिए अब यहीं पर आ, सुन, आ, सुनील पांडे का वाला तरारी सीट के ऊपर बात करते हैं। तरारी विधानसभा में पिछली बार एनडीए क्यों हारी? क्योंकि सुनील पांडे निर्दलीय लड़ गए और उनको पैंतीस हजार वोट मिल गया। अब इस बार उनके बेटे लड़ रहे थे, यहां पर जनसुराज सिर्फ छह हजार वोट ले पाई। क्यों? क्योंकि सर भूमिहार मुसलमानों की तरह टैक्टिकल वोटर, वो अपना कैंडिडेट पहले देखता है, उसके लिए राष्ट्रवाद, हिंदुत्व सब सेकेंडरी हो जाता है। देवघर में देख लीजिए रिजल्ट झारखंड का। उसी प्रकार से जहां पर इनको काटना था, अब बीएसपी का कैंडिडेट वो बक्सर के पास वाली सीट हैवीवेट था, तो बक्सर में बीएसपी और बीजेपी की लड़ाई थी, अपोजिशन तो लड़ाई, मेन अपोजिशन तो लड़ाई में नहीं था, वो तो तीसरे नंबर पे था। तो ये हमको देखना है कि बिहार में जब भी ये वर्तमान अलायंस नीतीश कुमार, बीजेपी, लोजपा और जो उपेंद्र कुशवाहा जी की पार्टी है, ये वर्तमान अलायंस जैसे रहेगी तो बिहार तो करेगा कास्ट भी वोट, और वो हमेशा रिजल्ट यही होगा, चाहे लालू यादव कितना भी तिकड़म लगा ले सरकार नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि लालू यादव कह रहे हैं कि भाई अडानी को जेल भेजो, और पूरा बिहार कह रहा है देखो कौन बोल रहा है, मतलब है उत्पाद। अभी पूछा ना देवेंद्र फडणवीस, सॉरी उद्धव ठाकरे ने कि ऐसा क्या काम किया जो उनको वोट मिल गया। यही तो बात है। कोई लालू यादव के बारे में ये बोल सकता है कि ऐसा कौन सा काम किया, चारा घोटाला क्या रहा है? और ये मैं इसलिए बोल सकता हूं क्योंकि कोर्ट ने सजा दी है उसी संदर्भ में, तो बोल देना पड़ेगा। उसके अलावा तो कोई विशेष कार्य नहीं किया है, लेकिन फिर भी उनको वोट मिलता है ना। तो वोट विकास फलाना ढिमकाना के नाम पर नहीं मिलता। अभी कल्पना सोरेन ने इतनी रैलियां की, सारे मिशनरीज और इस्लामिस्ट एक होकर के पूरा संथाल परगना में देखिए किस प्रकार से वोटिंग करा है। तो वोटिंग इन सब चीजों पे नहीं मिलता है, वोटिंग मिलता है सेंटिमेंट के आधार पर। और सेंटिमेंट क्या कह रहा था, जो भाऊ तोरसेकर सर जी ने मेरे चैनल पे, आपके चैनल पे, ओमकार सर जी के चैनल पे, अपने चैनल पे बार बार कहा कि सेंटिमेंट समझिए। सेंटिमेंट कह रहा बटेंगे तो कटेंगे। और मैं कह रहा हूं कि ये स्लोगन मैंने आप लोग की तरह वो युग नहीं देखा है सर कि मंदिर यहीं बनाएंगे। उस नारे की क्या ग्रेविटी है मैं कैसे महसूस कर सकता हूं, क्योंकि उस वक्त मैं आठ नौ साल का था। किंतु इस नारे की ग्रेविटी है, बटेंगे तो कटेंगे, क्योंकि बांग्लादेश में लोग देख रहे हैं, इंफॉर्मेशन बहुत तेजी से ट्रांसफर होता है, और इस नारे का इतना अधिक इंपैक्ट है। और योगी जी का राइज, योगी जी इस वक्त निसंदेह पूरे भारत के अंदर सबसे डोमिनेंट हिंदू फोर्स बने हैं। उसका कारण है क्योंकि योगी जी वो बोलते हैं जो इस देश का युवा हिंदू और हिंदू सुनना चाहता है।
संजय जी, एक क्वेश्चन क्या भाऊ साहब से मैं पूछ लूं? आ,
मैं पहले मैं पहले पूछ लूं, आप उसके बाद में पूछ लीजिएगा।
जी जी।
मेरा क्वेश्चन यह है कि भाऊ मुख्यमंत्री कौन बनेगा? अब आप पूछ लीजिए ओंकार जी।
एकनाथ शिंदे बनेगा, उसमें कोई दो राय नहीं है, एकनाथ शिंदे बनेगा।
खतरनाक।
कि देखो जो जो अभी रचना हुई है वो अभी जल्दबाजी में बिगाड़ने की जरूरत नहीं है। बीजेपी अगले 10, 20, 15 साल का हिसाब रखकर देखती है। अभी जो बचा है तो अभी भी कांग्रेस, एनसीपी यानी शरद पवार और उद्धव ठाकरे खत्म नहीं हुए, ये समझ लो। नहीं तो उनको फिर से संजीवनी मिल जाती है, तो इनमें से किसका ना किसका क्या बोलते हैं ब्लड लेंगे, क्या स्किन लेंगे या किडनी लेकर फिर जिंदा हो गए, तो वो नहीं चाहिए। भले और पांच साल दूसरा कोई रहे, जो माने अमित शाह बोले कि हम पूरा अपना मेजोरिटी लाने के लिए और पांच साल रुक सकते हैं, उसका मतलब समझिए कि ये ये जो गठबंधन है वो चलेगा और बिल्कुल ढंग से चलेगा। लेकिन एक बात है कि इसमें जो परीक्षा होती है उस परीक्षा में जिस ढंग से फिर से रिवाइव करके दिखाया देवेंद्र ने, तो देवेंद्र को नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मिल सकती है, क्योंकि बीजेपी में व्यक्ति नहीं देखी जाती।
जी।
बीजेपी एक संघ का आयाम है, ऑर्गेनाइजेशन है, तो और पार्टियों के तरीके से हम इनका विश्लेषण नहीं कर सकते, ये बिल्कुल समझना चाहिए। हम अब या हमारी जो जनरेशन है, हम तो स्क्रू ड्राइवर टेक्नोलॉजी वाले थे, अब ये ऐसी टेक्नोलॉजी है कि स्क्रू ड्राइवर को काम नहीं करता, software software software, app app app, तो जो बदलता है ना, तो ये बात देखनी पड़ती है कि बीजेपी जिस ढंग से चलती है उस ढंग में देवेंद्र बने ना बने, ये व्यवस्था जो महाराष्ट्र में खड़ी की है, जब तक कांग्रेस, एनसीपी और उद्धव जैसी प्रवृत्तियां टोटली मार्जिनलाइज और डिमोरलाइज नहीं होती, तब तक बीजेपी अकेले दम पर खड़ा रहने की और लड़ने की कोशिश नहीं करेगी और ना सत्ता हथियाने की कोशिश करेगी। हाँ, कुछ लोगों को इंटरेस्ट है कि नहीं नहीं हमारा देवेंद्र होना चाहिए, बड़े बीजेपी डूब जाए, तो वो तो उद्धव की थियरी हो गई ना, वो संघ की थियरी नहीं है।
<laughs> जी, ओंकार जी।
उद्धव के लिए आज के आज जो मिलता है ले लो, विजय मल्या बन जाओ।
हाँ, मैं मैं तो ये जानना चाह रहा हूँ भाऊ कि ये राज ठाकरे के साथ क्या हुआ है?
हाँ, आप आपने बिल्कुल सही, वो मुझे बोलना था जब अभिषेक बोल रहा था।
125 कैंड 125 कैंडिडेट खड़े किए।
आप राज ठाकरे की तरफ जनसुराज की जो बात उन्होंने कही है उस तरीके से देखो। अब जब उद्धव उद्धव तो पॉलिटिकल लीडर है नहीं, वो सबको संभाल नहीं पाएगा, तो उद्धव के जो फोर्सेस है वो आहिस्ता आहिस्ता राज ठाकरे के पास चले जाएंगे, क्योंकि राज ठाकरे को दिखाना जरूरी था कि मैं मैदान में हूं।
पचहत्तर से नहीं, छियासठ से लेकर छियासी तक बाला साहब ठाकरे ने वेट किया है, वेट किया है, तब जाके 86 में शिवसेना बढ़ने लगी और 90 में वो पैन महाराष्ट्र हो गई। तो लेकिन ये खड़ा रहता है, हारने के बावजूद खड़ा रहता है। अब देखिए आप माहिम में अगर उद्धव की तरीके से राज सोचता तो राज बोलता ठीक है भाई, वो सरवणकर है, वो मिलने आ रहा था, वो विड्रॉ करने वाला था, सदा सरवणकर विड्रॉ करने वाला था। राज बोला नहीं, मुझे मिलने की जरूरत नहीं है, यानी अपने बेटे को, बेटा हार सकता है, ये रिस्क राज ठाकरे ने लिया है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसने दिखाया कि मैं बाला साहब जैसा कठोर निर्णय कर सकता हूं, अपने बेटे के लिए संगठन को मरने नहीं दूंगा। संगठन अपने चुनाव चिन्ह पर खड़ा होना चाहिए, अपने ऑर्गेनाइजेशन पे खड़ा होना चाहिए। जब ये इतना तगड़ा लीडरशिप होती है तो जो माइग्रेट होते हैं, अब देखो कांग्रेस में बहुत सारे फ्रस्ट्रेट, उबाठा में फ्रस्ट्रेट हो गए और इनमें हो गए, तो वो इनके यहाँ राज के साथ जिनको देखो एक बात है, राज की भूमिका मुझे बहुत पसंद आती है, बोलते तो इनको भी सत्ता चाहिए, उनको भी सत्ता चाहिए, चलो अपोजिशन कौन चलाएगा? अपोजिशन मुझे बहुत, मैं जस्ट स्कूल में था या कॉलेज में था याद नहीं, लेकिन उस वक्त मैंने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया का एक इंटरव्यू पढ़ा था। तो उनको किसी ने वो इंटरव्यू लेने वाले ने पूछा था कि क्या आपके पार्टी को अगर बहुमत मिलता है तो आप प्रधानमंत्री बनोगे? बोले बिल्कुल नहीं, मैं पार्टी छोड़ दूंगा। तो बोले क्यों? नहीं, मैं तो अपोजिशन में रहने के लिए आया हूं, सत्ता चलाना मेरा काम नहीं है, अपोजिशन को लाइन पर रखना मेरा काम है। तो बोले तो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नेहरू रहे, कोई बात नहीं, क्योंकि गाड़ी खींचना बैल का काम है, लेकिन बैल से अच्छा काम लेना ये गाड़ीवान का काम है और अपोजिशन गाड़ीवान होनी चाहिए। आज हमारा लोकतंत्र चरमरा रहा है क्योंकि गाड़ीवान नहीं है। हर एक बैल बनना चाहता है, कोई गाड़ीवान नहीं बनना चाहता, क्योंकि लोकतंत्र क्या होता है इस पर चर्चा ही मीडिया में नहीं हो रही है। ये सत्ता में आएगा, वो सत्ता में आएगा, ये बैल बनेगा, ये तगड़ा बैल है, ये दुबला बैल है, और सब बैल के बारे में चर्चा कर रही है, कोई गाड़ीवान के बारे में चर्चा ही नहीं कर रहा है। तो मुझे अच्छा लगता है कि आपका वो क्या बोलते प्रशांत किशोर हो या राज ठाकरे हो, ये अपोजिशन बनाना चाहते तो हमको उनका स्वागत करना चाहिए।
लेकिन भाऊ लोग दूसरे तरीके से सोचते हैं, वो सोचते हैं कि ये अपने बेटे को तो जिता नहीं पा रहा है।
नहीं नहीं, ये हम सोचते, एक मिनट ओमकार जी, ये हम सोचते, जरा हम लोगों की तरीके से सोचना शुरू करें।
आज भी बहुत सारे लोग हैं मुंबई में, मैं देखता हूं कि कोरोना समय में बहुत सारे लोग, मैं आपको बता सकता हूँ, स्कूल टीचर्स थे, उनका ऑर्गेनाइजेशन, वर्ली के कोलीवाड़ा का एसोसिएशन, वो राज ठाकरे के पास जाता था, हमारे लिए कुछ करो। उसके पास तो कोई ताकत थी नहीं, तो क्यों जाता था? हाँ, ये हमारे लिए आवाज उठा सकता है, कर नहीं सकता लेकिन कम से कम आवाज उठाएगा। तो ऐसे लोग उस वहां जाएंगे, क्योंकि हमारा दिमाग सत्ता में ये आएगा, चुनाव वो जीतेगा, इस ढंग से चलता है। आम आदमी का नहीं चलता। उसको मालूम है कि ये तो भरे भरपेट है, ये तो हमारे लिए कुछ नहीं, ये हमारे जैसा भूखा है, शायद हमारे लिए कुछ करेगा। तो लोगों का दिमाग उस ढंग से चलता है और वहां से नई पार्टी खड़ा होना शुरू हो जाता है। जो झटपट पार्टियां बनती है झटपट खत्म हो जाती है, लेकिन जिसको बहुत, जो बाला साहब का रिपीटेड दिखाया जाता है कि अगर कांग्रेस बनती है I will shut my shop, वो क्यों बोला था? मैं अपनी ताकत पर, अपनी पैरों पर संगठन खड़ा करूंगा। और वो अगर लाइन लेकर राज ठाकरे जा रहा है या प्रशांत किशोर जा रहा है, तो हमको एनालिसिस करते वक्त उनको उनके पास उस नजर से देखना पड़ेगा।
जी, तो आइए अब हम चलते हैं दर्शकों के प्रश्नों की ओर। दर्शकों के कुछ प्रश्न ले लेते हैं। जिन लोगों ने प्रश्न पूछे हैं मैं सबसे पहले उनसे क्षमा चाहूँगा, इतने अधिक प्रश्न आ गए थे, लगभग सौ के आसपास प्रश्न आ गए थे, तो उनको सबको लेना संभव नहीं है, तो हम कुछ सिलेक्टेड प्रश्न ले रहे हैं। हाँ जी, वह प्रश्न लाए, ये कह रहे हैं Puneet Yadav, I have checked each seat, JLKM ने एनडीए के चालीस हजार वोट पंद्रह सीट पे काट कर एनडीए को हरवा दिया। Because of this NDA lost its stronghold seats in urban districts. यही बात हमने की थी, बिल्कुल सही है, आप सही कह रहे हैं।
जी हाँ।
मंगेश जोशी, मेरा सवाल भाऊ तोरसेकर जी से है, क्या बीएमसी इलेक्शन के लिए राज और उद्धव साथ आ सकते हैं?
मुझे नहीं लगता, अगर साथ आ सकते हैं तो तो बिखरते ही नहीं ना। उद्धव किसी को साथ लेना ही नहीं चाहता। देखो, पिछले 2017 के चुनाव में उसका बेटा जो अमित ठाकरे वो अभी चुनाव लड़ रहा था, वो कैंसर से पीड़ित था, उसके ट्रीटमेंट के लिए राज ठाकरे को अमेरिका जाना पड़ा। तो उसके पहले उसने एक ऑफर उद्धव को देना का उसका प्रस्ताव था कि भाई मैं लड़ना ही नहीं चाहता क्योंकि मैं फैमिली प्रॉब्लम में हूं, तो मैं आपको ओपन सपोर्ट करता हूं और आप जो हमारे एमएनएस के कुछ पांच छह लोग आग्रही है, उनके लिए शिवसेना का ही टिकट दे दो। ये मैसेज उन्होंने सात बार फोन किया, उद्धव ने फोन नहीं उठाया। फिर बाला नांदगांवकर मातोश्री पर जाकर बैठ गया, डेढ़ घंटा बैठा रहा, उसको ठाकरे से उद्धव से मिलने भी नहीं दिया गया। मतलब साफ है, उद्धव ठाकरे ना अपने दोस्त कर तय कर पाते हैं, ना अपने दुश्मन तय कर पाते हैं। 2017 में अगर आपको बीएमसी चुनाव में बीजेपी को हराना था तो राज को साथ लेने में कोई हर्ज नहीं था, लेकिन ये तय नहीं कर पाते कि कौन सा दुश्मन है, उनका दुश्मन भी कौन उनको पता नहीं। तो इसलिए वो साथ आने का कोई मतलब ही नहीं है।
जी।
उसका फायदा ना राज को है ना उद्धव को है। वो आएंगे नहीं, बिल्कुल आएंगे नहीं, क्योंकि पर्सनल दुश्मनी है।
अगला ले लेता हूं मैं, सन्मित घुगारे कह रहे हैं कि हेलो भाऊ एंड संजय जी, पिछले दो साल से शरद पवार रिटायरमेंट लेना चाहते हैं, उनकी इच्छा जनता ने ही पूरी कर ली, आपको क्या लगता है?
नहीं, अभी भी नहीं पूरी की है, अभी उनकी <laughs> उनकी इच्छा पूरी नहीं हुई।
ट्रोल।
अरे वो आप उनको पितामह पितामह क्यों बोलते हैं, आप समझ नहीं पा रहे। पितामह कौन होते? वो शरपंजर होता है, उस पर पड़े रहते, जो उनका बिस्तर होता है बाणों का, उस पर पड़े रहते।
<laughs>
उनका आ, क्या बोलते, इच्छा मरनी थे।
शरशैया।
वैसे इनकी इच्छा जो है वो मरती नहीं, असली इसलिए वो इच्छा मरनी। तो वो रिटायर नहीं होंगे, वो खुद भी हार जाएगा तो रिटायर नहीं होंगे, तो जनता उनको क्या रिटायर करेगी?
<laughs>
वो बोले कि आप कुछ भी करो, मैं मानता नहीं, मैं ईवीएम मानता नहीं, मैं हार मानता नहीं,
नेक्स्ट
हम्म।
तो वो रिटायर नहीं होंगे।
वो घोड़ी से नीचे उतरने को तैयार ही नहीं है।
अग्रवाल, राजीव अग्रवाल, राजीव अग्रवाल जी कह रहे हैं sir great analysis by jaipur dialogues, why Shinde ji is not accepting BJP chief minister? Shinde ji का इसमें कोई रोल ही नहीं है। शिंदे जी हाँ या ना करना थोड़ी इंपॉर्टेंट है, वो तो ये है कि भाई ऊपर वाले क्या तय करेंगे। और जैसा अभी भाऊ ने बताया कि वो अभी स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब करना नहीं चाहेंगे, जिससे इनको इतनी बड़ी जीत हासिल हुई है। Next, Vignesh Prabhu, Sanjay ji has mentioned earlier, BJP alone 108 plus if 65% plus turnout. जी हाँ, आपने कहा था, ये बिल्कुल करेक्ट है। Jharkhand mess due to paratroopers, angry party cadre, absence of Sangh, Jairam Mahto, too centralised by Delhi, BJP lost 27 of 28 ST seats. ये तो प्रॉब्लम है भाई अभिषेक जी, ये ऊपर से जहां जहां करते हैं ना वहां वहां यही होता है। ये हेमंत सोरेन को अंदर डालने वाला प्लान भी ऊपर के ही एक विद्वान का था।
बिल्कुल।
यूपी रिवाइव कर गया ना सर, यूपी रिवाइव कर गया ना।
क्या करें?
हम लोग आज महाराष्ट्र की बात की, यूपी की बिल्कुल नहीं बात की। यूपी में देखिए कैसा रिवाइवल हुआ है, सिर्फ महाराष्ट्र में थोड़ी ना हुआ। क्या जबरदस्त रिवाइवल। आपने योगी जी को दिया ना पूरी तरह से काम करने को, देखिए रिजल्ट। सात
योगी जी ने छीना है, कौन किसने दिया?
ठीक वही बात है कि आप, आप जो ऊपर से उठा के भेज देते हैं कि इसको डिस्टर्ब करो, ये करो, वो वाली चीज है। अब सर क्या ही बोला जाए, हम लोग हिंदुत्व की बात करते हैं और वहां कुछ लोग हैं
चलिए इस पे एक अलग से किसी दिन बात करेंगे।
जी। बहुत बातें क्या बोले, दबा लेते हैं।
नहीं नहीं, ये ये जो सिस्टम है ना, ये चेंज होना ही पड़ेगा। इसकी वजह से ही 240 आए थे। आकाश विश्वास, तो बेसिकली कांग्रेस को लोकसभा में चिकन लॉलीपॉप देके बटर चिकन विधानसभा में पूरी बीजेपी को दे दी। ओवरऑल बीजेपी का परफॉर्मेंस असम, राजस्थान, यूपी, बिहार में भी बहुत अच्छा किया है। हाँ, कर्नाटका छोड़ के बाकी सब जगह तो बहुत अच्छा किया। विघ्नेश जी का है दोबारा, bypoll indicate serious leadership crisis in Karnataka, Punjab, West Bengal, MP not impressive, UP only saviour. नहीं नहीं, राजस्थान साहब, अरे भूल गए आप राजस्थान को और बिहार को। BJP should stop paratroopers and nurture own cadre in these states. My state Karnataka fighting is on X only. आप सही कह रहे हैं। हमारे यहाँ सरकार किस तरह से चलती है, आप कभी आइए राजस्थान और पूछिए लोगों से कि सबका सब जो है वो दिल्ली के एक कमरे से चलती है। तो ऐसे ही रहा तो आगे क्या होगा। Prasanna Kulkarni, also role of RSS and kirtankars underplayed in speech saying एक है तो सेफ है, जस्ट लाइक सबका विश्वास and not Hindu consolidation in victory speech. अब भाई हमने विक्ट्री स्पीच सुनी नहीं तो हम उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। विक्ट्री स्पीच के समय हमारा ये कार्यक्रम चल रहा था। नेक्स्ट, ओंकार जी आपने कहा महाराष्ट्र में एंटी ब्राह्मण सेंटिमेंट है, क्वेश्चन ऐसा क्यों है? एग्जाम्पल पंजाब में आज भी खालिस्तानियों की गाली है, बामण बामणवाद। ओंकार जी
अतीत में अतीत में दफन है बहुत सारी घटनाएं जिनको बाहर आने नहीं दिया गया है। भाऊ बहुत अच्छे तरीके से उन चीज़ों को बता सकते हैं। जब गांधी की हत्या हुई थी तो उसके बाद क्या हुआ था महाराष्ट्र में, वो चीज़ें कभी सामने उस तरीके से आई नहीं जिस तरीके से आने की ज़रूरत थी। और उसके बाद भी जो वहाँ की राजनीति रही है, जिसको शरद पवार ने हवा दी है लगातार, शरद पवार जैसे लोगों ने हवा दी है, उसकी वजह से वहाँ पर एंटी ब्राह्मण सेंटिमेंट है।
पार्था, औरंगजेब की जेब में हाथ डाला लेकिन पिघली हुई सॉफ्टी आइसक्रीम में हाथ चिपक गया, ना आइसक्रीम मिली ना vada pav. Who what when how. अब भाई ये आपका क्रिप्टिक क्वेश्चन है, ये थोड़ा टेढ़ा है, इसको हम पास ओवर करते हैं। नेक्स्ट, संतोष रेड्डी, नमस्कार संजय जी और सारे सनातनी योद्धाओं को। Hope now on BJP will openly declare itself as a Hindu Rakshak party. अब पता नहीं, अभी अभी तो लोग कह रहे हैं कि साहब मोदी जी ने कहा कि एक है तो सेफ हैं, में मुसलमान भी शामिल हैं, तो हिंदू रक्षक पार्टी कैसे वो तो कह रहे हैं ये सबका सबका विश्वास का ही दूसरा रूप है।
एक बात कहना, ए, एक बात
अब ये पहले अगर बता दिए होते तो शायद महाराष्ट्र में लोग वोट भी नहीं देते।
संजय सर, आपने याद है जब ये पहली बार वक्फ अमेंडमेंट को लेकर के आए थे तो आपने बोला था कि अगर ये लोकसभा चुनाव से ठीक पहले लेके आए होते तो ये दुर्गति तो ना होती। अब वही बात है, अब आप लेकर के आए वक्फ अमेंडमेंट, सारी बातें कर रहे हैं सनातन बोर्ड से लेकर के शीतकालीन सत्र में ये होगा, और अब फिर महाराष्ट्र जीत के बाद अगर ये हो रहा है तो गलत हो रहा है। और हमें लगता है कि हमारा लाइन सिर्फ हिंदुत्व होना चाहिए, सनातन होना चाहिए, राष्ट्र होना चाहिए। बीजेपी को हम हर बार जिताते हैं, इसका ये मतलब थोड़ी ना है। बीजेपी के लिए परिश्रम वो नौ ये नौ दस हजार लोग, मैं वही, वही बार बार पूछता हूँ, ये कौन लोग हैं जो jaipur dialogues देखते हैं, परिश्रम करते हैं, शेयर करते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं, Bhau Torsekar सर की बात को लोगों तक पहुंचाते हैं। इनको पैसे तो बीजेपी नहीं देती, तो कम से कम सुरक्षित राष्ट्र, इनका अधिकार तो मिल जाए। ये तो वही बात होगी कि पूर्वी पाकिस्तान दे दिया, पश्चिमी पाकिस्तान दे दिया, बची हुई भूमि वक्फ बोर्ड को दे दिया। कमाल है यार। जी।
Next. RM, this vote is not BJP vote nor Mahayuti vote. This is consolidated Hindu vote. Yogi for PM 2029, not सबका साथ नॉनसेंस। देखिए लोगों के रिएक्शंस आने लगे जैसे ही सबका विश्वास वापस बोला।
हाँ नहीं,
नेक्स्ट।
बिल्कुल
शैलेश अभिषेक जी, मराठी लोगों ने राष्ट्र प्रेम के लिए नहीं, हिंदू सेफ्टी और हिंदुओं को न्याय मिले इसलिए बीजेपी को वोट दिया है। आपके राष्ट्र प्रेम के कमेंट के ऊपर सत्य बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके।
नहीं बिल्कुल, मैं मा, मैं मानता हूं, ये मैंने बिल्कुल यही बात बोली थी।
यतीन कुलकर्णी करें, agree with Bhau, don't disturb current situation, give Fadnavis responsibility as party president. जी, तो इसी के साथ आज के कार्यक्रम को हम यहाँ विराम देंगे। आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद, इतनी बड़ी संख्या में आप जुड़े। भाऊ को धन्यवाद, ओंकार जी को धन्यवाद, अभिषेक जी को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और बटेंगे तो कटेंगे, ध्यान रहे,
ना बटे हैं ना कटेंगे।
ना बटेंगे ना कटेंगे।